हेलो फ्रेंड्स, मैं Sony Sharma आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel पर। देखिए, DOE की तरफ से एक नया सर्कुलर जारी किया गया है 26/7/2022 को, और ये सर्कुलर उन सभी पेरेंट्स, उन सभी बच्चों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है जिन भी बच्चों ने अभी अभी टेंथ पास आउट किया है और वो सोच रहे हैं कि 2022 और 23 के सेशन में अपने बच्चों का Admission दिल्ली के सरकारी स्कूल में करवाएं। आप यहाँ देख सकते हैं कि जो सब्जेक्ट है DOE की तरफ से जो जारी किया गया है सर्कुलर, उसका सब्जेक्ट है guidelines for parents of children seeking admission in government school through online module in class eleventh under non plan admissions. उन सभी पेरेंट्स के लिए गाइडलाइंस है जो अपने बच्चे का Admission दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल में ऑनलाइन मॉड्यूल के थ्रू करवाना चाहते हैं, और ये जो Admission है वो नॉन प्लान प्लान Admission के थ्रू बच्चों का होगा। अब नेक्स्ट यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। All the applicant residing in Delhi and seeking admission to class eleventh in government school under Directorate of Education are informed that for the academic session 2022-23 process of online registration is going to commence from 27/7/2022. DOE ने सभी पेरेंट्स को इन्फॉर्म किया है इस सर्कुलर के थ्रू कि एकेडमिक सेशन 2022 और 23 के सेशन में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट हो चुके हैं वो 27/7/2022 से स्टार्ट हो चुके हैं। आप अगर अपने बच्चे का Admission, आपका बच्चा मान लीजिए लास्ट ईयर उन्होंने टेंथ पास आउट किया है, वो किसी प्राइवेट स्कूल से किया है, किसी प्राइवेट अनएडेड स्कूल से किया है, इस साल 2022 और 23 के सेशन में आप चाह रहे हैं कि आपके बच्चे का जो Admission है दिल्ली के सरकारी स्कूल में हो पाए, तो आप यहाँ पर अपना बच्चे का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। ये जो रजिस्ट्रेशन है आपका 27/7/2022 से 27 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है। और देखिए नेक्स्ट पॉइंट हम पढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है students who have passed class tenth during the academic session 2021-22 from government और government aided school under Directorate of Education are not eligible to apply for registration. They shall approach their last attended school for further assistance if transfer is required to another government school. जो बच्चों, जिन बच्चों ने टेंथ पास आउट किया है 2021-22 के सेशन में किसी गवर्नमेंट स्कूल से या गवर्नमेंट एडेड स्कूल से, तो उन बच्चों के लिए ये रजिस्ट्रेशन नहीं है, वो उसके लिए एलिजिबल नहीं है रजिस्ट्रेशन करने के। ये केवल उन्हीं बच्चों के लिए है जो किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे या अनएडेड स्कूल में पढ़ते थे, वही बच्चे इस रजिस्ट्रेशन को कर सकते हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन को कर सकते हैं। जो पहले से किसी सरकारी स्कूल में पढ़ रहे थे उनके लिए ये रजिस्ट्रेशन नहीं है। अगर उन्हें किसी और स्कूल में जाना है तो वो जिस भी स्कूल में पढ़ते थे वहाँ आपको विजिट करना है और जिस भी गवर्नमेंट स्कूल में आपको Admission करवाना है वहाँ से आपको ट्रांसफ़र करवाना होगा। तो ये जो पहले गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहे थे या गवर्नमेंट एडेड स्कूल में पढ़ रहे थे उन सभी बच्चों के लिए ये रजिस्ट्रेशन नहीं है, ये केवल उन्हीं बच्चों के लिए है जो किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे और अब इस साल 2022 और 23 के सेशन में 11th क्लास में गवर्नमेंट स्कूल में जाना चाहते हैं। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स नीचे दिया हुआ है कि कब Admission स्टार्ट हो रहे हैं और कब तक चलेंगे। देखिए जो 11th क्लास का ये Admission है दो साइकिल में होगा, साइकिल वन और साइकिल टू। पहले साइकिल में जो Admission स्टार्ट हो रहा है, जैसे कि मैंने आपको ऊपर पढ़ के बताया, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑफ कैंडिडेट सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस ग्यारह बजे सुबह से लेकर तीन आठ दो हज़ार बाईस पाँच बजे तक चलेगा। मतलब सत्ताईस जुलाई से Admission जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुका है, ग्यारह बजे से स्टार्ट हो चुका है। आप अपने बच्चे का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इसकी जो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन की वो तीन अगस्त दो हज़ार बाईस पाँच बजे तक है, शाम पाँच बजे तक। तो कभी भी किसी भी टाइम आप अपने बच्चे का रजिस्ट्रेशन इलेवेंथ क्लास के लिए कर सकते हैं दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल में Admission पाने के लिए। और जो अलॉटेड स्कूल्स होंगे, मतलब आपने बच्चों का रजिस्टर्ड स्कूल में किया, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया और स्कूल का जो नाम अलॉटेड होगा कि किस स्कूल में आपके बच्चे का नाम आया है, वो आपका जो नाम होगा आप चेक कर सकते हैं ऑनलाइन दस आठ दो हज़ार बाईस को। और submission verification of documents for admission in allotted school, और जिस भी स्कूल में आपके बच्चे का नाम आएगा उस स्कूल में आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवाना पड़ेगा। बच्चे के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाई करवाने पड़ेंगे, उसकी भी डेट दी हुई है, वो आपको वेरीफाई करने के लिए जाना पड़ेगा बारह आठ दो हज़ार बाईस से बीस आठ दो हज़ार बाईस के बीच में आप कभी भी जा सकते हैं किसी भी स्कूल में अगर आपके बच्चे का नाम आता है तो उसके बाद। और देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट्स है, अगर आप चाहते हैं अपने बच्चे का रजिस्ट्रेशन करवाना इलेवेंथ क्लास में तो ये डेट आपको याद रखनी पड़ेगी। आप चाहे तो इसको स्क्रीनशॉट लेकर अपने मोबाइल में सेव रख सकते हैं या किसी डायरी या नोटपैड में आप नोट करके इस डेट को रख लीजिए। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 27 जुलाई 2022 से स्टार्ट हो चुके हैं, 3 अगस्त 2022 तक चलेंगे। आपको रिजल्ट चेक करना है कि आपके बच्चे का नाम किस स्कूल में आया है तो 10 अगस्त 2022 को आपको चेक करना है। और आपको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के लिए जाना है वो 12 अगस्त से लेकर 20 अगस्त तक आप जा सकते हैं। तो ये साइकिल वन के लिए डेट था। और साइकिल टू के लिए, मतलब कोई जब सीट अगर वैकेंट रह जाती है तो साइकिल टू में जो Admission होते हैं उसकी डेट आपको यहाँ पे दी हुई है, आप देख सकते हैं। जो साइकिल टू का जो रजिस्ट्रेशन होगा वो स्टार्ट हो जाएगा 17 अगस्त 2022 से सुबह 11 बजे से स्टार्ट हो जाएगा और 22 अगस्त 2022 शाम 5 बजे तक रजिस्ट्रेशन चलेगा साइकिल टू के लिए। और जो नेम अलॉटेड होंगे बच्चों के, जो रिजल्ट आप देख सकते हैं आपके बच्चे का नाम किस क्लास में किस स्कूल में आया है वो आप देख सकते हैं एक सितंबर 2022 को, एक नौ दो हज़ार बाईस को। और डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाने के लिए कब आपको जाना है साइकिल टू में, वो आपको जाना पड़ेगा 2 सितंबर 2022 से 9 सितंबर 2022 तक। तो ये जो डेट्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं उन सभी पेरेंट्स के लिए, उन सभी बच्चों के लिए जो अपने बच्चे का Admission दिल्ली के सरकारी स्कूल में इलेवेंथ क्लास में करवाना चाहते हैं। देखिए, सर्कुलर बहुत लंबा है और इसमें सभी चीज़ें दी गई हैं कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, कहाँ से करना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए अपने बच्चों के लिए। तो आ, मैं अपने आने वाली वीडियो में कोशिश करूँगी कि आपको सभी चीज़ें बताने की, और चाहे तो आप खुद से भी सर्कुलर को पढ़ सकते हैं पूरा। तो आज मैंने आपको ये डेट, इंपॉर्टेंट डेट्स बताई है। अगर आप अपने बच्चे का एडमिशन दिल्ली के सरकारी स्कूल में इलेवेंथ क्लास में करवाना चाहते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट्स है, आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर सेव कर लीजिए। और इसी के साथ ही आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पर इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए मिलती रहेगी। और इस चैनल को और इस वीडियो को, इस जानकारी को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी एक छोटी सी जानकारी किसी का पूरा जीवन बदल सकती है। Thank you so much. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।